बहुत बहुत स्वागत है दर्शकों। तो क्या आपने मनुस्मृति नामक पुस्तक पढ़ी है? पढ़ लीजिए। अरे ऐसे क्यों देख रहे हैं मुझे भाई? आज के इस एपिसोड में मैं ब्राह्मणों की खुलकर तारीफ करने वाला हूं। आपको देखना हो तो देखिए, वरना मत देखिए। लेकिन इसलिए आश्चर्य मत कीजिए कि मैं मनुस्मृति पढ़ने के लिए आपको बोल रहा हूं। आपका दिल करे तो मानिए, दिल ना करे तो मत मानिए। जरूरी नहीं कि आपसे कहूं मैं और आप मान भी जाएं। जब भारत का संविधान पढ़, पुस्तक पढ़ने को कहा था तब तो आपने नहीं पढ़ा था ना? पढ़े थे क्या? नहीं ना? तो अब मनुस्मृति पढ़ ही लीजिए, क्योंकि अगर आपने नहीं पढ़ी तो पढ़नी पड़ेगी। अरे इसमें इतना हैरान होने वाली क्या बात है, मैंने तो पढ़ ली मनुस्मृति। विश्वास नहीं होता ना? मौंडे प्राणांतिको दंडो ब्राह्मणस्य विधेयते इतरेषु वर्णानाम दंड प्राणांतिको भवेत, अध्याय आठ श्लोक तीन सौ उन्यासी। एक और सुनिए, न जातु ब्राह्मणा हन्यात्स्व पापेश्रावी स्थिम राष्ट्रद्वेन वही कुर्यात समग्र धनक्षतम, अध्याय आठ श्लोक तीन सौ अस्सी। तो पहले श्लोक का अर्थ समझ लीजिए। ब्राह्मण का सिर मुंडा देना ही प्राणांत दंड देना है। मतलब ब्राह्मण का सिर्फ सिर मुंडा दिया तो समझो उसकी मौत की सजा पूरी हुई। बाकी दूसरे वर्णों को प्राणांत दंड देने का विधान है, मतलब जान जाने तक उनको मारना होगा। दूसरे श्लोक का अर्थ समझिए। ब्राह्मण ने कैसा भी अपराध क्यों न किया हो, उसे मौत की सजा कभी न दे, लेकिन उसको देश निकाला की वाली सजा दे सकते हैं, वो भी उसके धन के साथ। मतलब ये कि अगर उसको देश के बाहर निकालने की सजा दे रहे हैं तो उसको पर्याप्त धन देकर विदा करें। अब समझ में आया मैंने क्यों कहा कि आप मनुस्मृति पढ़ लो। मनुस्मृति के अध्याय आठ के कुल चार सौ बीस श्लोकों में यह बताया गया है कि अगर कोई मामला न्याय के लिए राजा के समक्ष अदालत में आए तो उसे किस तरह से फैसला देना है और फैसला देते समय किन-किन बातों का ध्यान रखना है। एक प्रकार के अपराध के लिए किस-किस वर्ण को किस-किस तरह की सजा दी जाएगी। इसके अलावा अध्याय नौ, ग्यारह और बारह में भी कुछ श्लोकों से यह बताया गया है कि किसको कौन सी सजा देनी चाहिए और किसके साथ कैसा व्यवहार करना चाहिए। उसमें सभी प्रकार के अपराध और उस अपराध के लिए दी जाने वाली सजा का सुझाव भी दिया गया है।
कभी समय मिले तो पढ़ लेना, अगर ना भी पढ़ पाओ तो आने वाले दिनों में अदालत और सरकार की ओर से होने वाले तमाम फैसलों में आपको यह स्पष्ट रूप से देखने को मिल जाएगा। ये जो आप पिछले कुछ दिनों से खबरें देख रहे हैं ना, पढ़ रहे हैं ना, बलात्कार के दोषी 11 लोगों को गुजरात सरकार ने माफ़ी देकर रिहा कर दिया और रेप केस में शाहनवाज हुसैन के खिलाफ अपराध दर्ज करने का आदेश दे दिया, या केरल के जज ने यह कहा कि व्यक्ति पर बलात्कार का आरोप, जिस व्यक्ति पर बलात्कार का आरोप महिला लगा रही है वो बलात्कार कर ही नहीं सकता क्योंकि महिला शूद्र है और आरोपी जो है वो ब्राह्मण है, तो रेप करने के लिए वो उसको छुएगा ही कैसे? और अगर ऐसा हुआ भी है तो भी महिला की ही गलती है क्योंकि खुद महिला सेक्सी कपड़े पहनकर उसको उकसाने गई थी। मध्य प्रदेश हाई कोर्ट ने तो रेप के आरोपी अमित तिवारी को इसलिए बरी कर दिया क्योंकि एफआईआर में देरी हो गई, यानी एफआईआर देरी से दर्ज कराई गई। कारण कोई भी हो, मूल बात तो यह है कि आरोपी अगर ब्राह्मण है तो उसको सजा दे ही नहीं सकते भाई, बल्कि उसको देश निकाला यानी कि विदेश जाने दें, वो भी अपना जो उसका पैसा है, उसका खजाना है वो लेकर, जैसे विजय माल्या को जाने दिया। गुजरात के विधायक राहुल जी ने भी कुछ अलग या अनोखी बात नहीं बोल दी जो लोग उनके बयान की निंदा करने लगे हुए हैं, बल्कि अनजाने में उन्होंने सच्ची बात कह दी। ये सब लिखा हुआ है मनुस्मृति में। अच्छे कपड़े क्यों पहने, मूछ क्यों रख ली, बुलेट पर क्यों बैठे, और ये जो खबर है ना, दलित छात्रा को अग्रवाल वार्डन ने पीटा, नाली का पानी पिलाया, या फिर चोरी का आरोप लगाकर इतना पीटा कि दलित बच्चे की जान चली गई, या फिर रोहित वेमुला, डेल्टा मेघवाल, पायल तड़वी और अब इंद्र मेघवाल की हत्या पर हत्यारों को बचाने के लिए मीडिया और सजातियों की ओर से जो तरह-तरह की कहानियां बनाई जा रही हैं या जो माहौल बनाया जा रहा है ना, ये सब उस ग्रंथ में लिखा हुआ है। और ये जो पुलिस और प्रशासनिक अधिकारी जाकर पंडे बाबाओं से सलाह ले रहे हैं, उनकी सेवा कर रहे हैं, ये सब कुछ करना ही पड़ेगा भाई, क्योंकि उस ग्रंथ में लिखा हुआ है। अभी कुछ दिनों पहले एक उच्च कुल के न्यायाधीश ने मनुस्मृति की तारीफ की थी। कई उच्च कुल जजेस ने अपने फैसलों में मनुस्मृति ग्रंथ को कोट भी किया है। तो ये क्या सब अचानक हो रहा है? बिल्कुल नहीं। आपका ध्यान ही नहीं था। आप कभी भी उस ग्रंथ का जिक्र कर तो लेते हैं क्योंकि बाबा साहब ने उसको जलाया था, लेकिन आपने खुद उसको पढ़कर समझने की कभी जहमत ही नहीं उठाई। दिक्कत तो ये है कि जो इसको प्रतीकात्मक रूप से हर साल जलाते हैं उन्होंने भी, और जो उस ग्रंथ का समर्थन करते हैं उन्होंने भी नहीं पढ़ी, क्योंकि आपके पास तो समय ही नहीं है।
क्योंकि आप या तो पूरे साल तरह तरह के त्यौहार में व्यस्त रहते हैं या फिर इसके उसके बोले हुए बयान उनके शब्दों पर बहस करते हुए टाइम पास कर लेते हैं। और इसमें आपका भरपूर साथ देते हैं ढेर सारे टीवी चैनल, जो आपको एक मिनट के लिए भी अकेला नहीं छोड़ते। या फिर आपका समय ये साबित करने में निकल जाता है कि हम तो शूद्र हैं ही नहीं। ये साबित करने के लिए आप ज़्यादा से ज़्यादा धार्मिक क्रियाओं को करते हैं। ये बताने की कोशिश करते हैं कि शूद्र तो सिर्फ एससी के महार और यही सब लोग हैं। अब इन्हीं सब चक्करों में सारा समय निकल जाता है और इसी कारण आप इतने दिनों तक भारत का संविधान भी नहीं पढ़ पाए। और इसीलिए अब आपने अगर मनुस्मृति ना भी पढ़ी हो तो आगे आपको वो पढ़नी पड़ेगी, क्योंकि अब धीरे-धीरे अदालतों के जो फैसले आएंगे वो उसी ग्रंथ पर आधारित होंगे। और आगे ही नहीं बल्कि कुछ वर्षों से इसकी शुरुआत हो चुकी है। फिर उन फैसलों के आधार पर यह पता लगाते रहना कि कौन शूद्र है और कौन नहीं, सिर्फ एससी के ही शूद्र हैं या obc अल्पसंख्यक भी। अब जैसे पूर्व मुख्यमंत्री उमा भारती जो obc हैं, उनके करीबी Pritam Lodhi ने जब कथावाचक ब्राह्मणों पर टिप्पणी कर दी तो सारा ब्राह्मण समाज एक सुर में बयान देता नजर आया और पार्टी ने तुरंत कार्रवाई भी कर दी। उसके पहले नुपुर शर्मा और पत्रकार मोहम्मद जुबैर के मामले में अदालती रुख को देखकर आप समझ ही सकते हैं कि शूद्र है कौन। लेकिन मिडिल क्लास की तरह दिखावा करने की आदत जो है, जो स्वीकार करने ही नहीं देती कि असल में आपकी हैसियत क्या है। जैसे मिडिल क्लास चाहे कर्जे में डूब जाए, लेकिन वो हाई क्लास की तरह नजर आने के लिए पूरा जोर लगा देता है। उसी तरह वर्ण व्यवस्था का शूद्र समाज खुद को ब्राह्मण साबित करने के चक्कर में ज्यादा से ज्यादा पूजा पाठ कर्मकांडों को करता जाता है। इतना सब करने के बाद भी शेष वर्णों को वो सम्मान नहीं मिल पाता, क्योंकि उस पुस्तक में साफ-साफ लिखा है पिछले कुछ वर्षों में आपके छोटे-छोटे धंधों, व्यवसायों, उद्योगों को जो सफाई के साथ निपटाया गया है ना, उसका आदेश भी उसी ग्रंथ में दिया गया है। सरकारी सार्वजनिक संस्थाओं, सुविधाओं का जो निजीकरण कर दिया, दाम बढ़ाकर जिन वस्तुओं को आपकी पहुंच से बाहर कर दिया, या आपकी जमा पूंजी को जिस तरह से छीन लिया गया, ये सारे आदेश उस पुस्तक में हैं। आपने जिस धर्म के आधार पर सरकार चुनी वो उसी पुस्तक के आदेश को सर्वोपरि मानती है। इसलिए अब आप अपने साथ हो रहे व्यवहार के लिए संविधान का मुंह न ताके, क्योंकि आपको जब ये दिया गया था तब आपके पास टाइम ही नहीं था उसको पढ़ने समझने का। क्योंकि संविधान के कारण जैसे ही आपको नौकरी मिली, आप दोस्तों परिवारों की पार्टियों में व्यस्त हो गए। फिर शादी, फिर बच्चे, उनकी व्यवस्था, लग्जरी गाड़ी, मकान, छुट्टियों में फैमिली के साथ पिकनिक, पर्यटन। आप करते भी क्या? आपके पास तो टाइम ही नहीं बचा। और अब जब टाइम निकल चुका है, अब मनुस्मृति के आधार पर नए संविधान का प्रारूप तैयार हो गया है।
एक जनवरी को भीमा कोरेगांव युद्ध का विजय दिवस मनाया जाता है। इसी साल मनाया भी गया, लेकिन इस बार इसी महीने यानी कि 31 जनवरी 2022 को आरएसएस पोषित अखबार दैनिक जागरण ने एक खबर छापी, जिसकी हेडलाइन थी हिंदू राष्ट्र संविधान। आगे लिखा था कि तीर्थराज प्रयाग से भारत को हिंदू राष्ट्र बनाने की संकल्पना साकार करने की दिशा में संतों ने काम शुरू कर दिया है। इस लिहाज से हिंदू राष्ट्र का अपना संविधान होगा, जिसे हिंदू राष्ट्र संविधान का नाम दिया जाएगा। अखिल भारतीय विद्वत परिषद के महामंत्री डॉक्टर कामेश्वर उपाध्याय संविधान निर्माण के संयोजक नियुक्त किए गए हैं। इसके अंतर्गत कानून के जानकार, शास्त्र मर्मज्ञ व सुरक्षा विशेषज्ञों की तीन सलाहकार समिति बनेगी। हर समिति में कम से कम 25 लोग शामिल होंगे। श्रावण मास तक हिंदू राष्ट्र संविधान का प्रारूप तैयार करने का लक्ष्य है और अभी-अभी सावन समाप्त हुआ है। तब 12 अगस्त यानी कि 2022 को उसी अखबार में फिर एक खबर छपी कि हिंदू राष्ट्र के संविधान का प्रारूप तैयार, यानी कि जो काम जनवरी में शुरू हुआ था वो अगस्त में पूरा हो गया। तब बताया गया कि हिंदू राष्ट्र संविधान में गीता, श्री रामचरितमानस, मनुस्मृति सहित समस्त वेद पुराणों के अंश शामिल रहेंगे। 2023 के माघ मेला में धर्म संसद संचालन समिति संत सम्मेलन का आयोजन करके उसमें नए संविधान को संतों और श्रद्धालुओं के समक्ष प्रस्तुत करेगी। इन दिनों एक और पोस्ट सोशल मीडिया पर वायरल हो रही है, जिसमें नए संविधान की पूरी व्यवस्था को संक्षेप में करीब 16 पेज में बताया गया है। शुरुआत में आरएसएस प्रमुख की तस्वीर है और अंत में आम लोगों से कुछ सुझाव मांगे गए हैं। लिखा है कि यह नए संविधान का संक्षिप्त रूप है, विस्तृत संविधान तैयार हो रहा है। इस पर जनता अपने विचार और सुझाव 15 मार्च 2020 से पहले प्रधानमंत्री कार्यालय नई दिल्ली में भेज सकती है। उसकी एक कॉपी राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ आरएसएस कार्यालय नागपुर महाराष्ट्र में भेजनी होगी। हर अच्छे सुझाव पर दस हजार रुपए का इनाम दिया जाएगा। 15 मार्च के बाद मिलने वाले सुझाव स्वीकार नहीं किए जाएंगे। वंदे मातरम। हालांकि हम सोशल मीडिया की इस पोस्ट को विश्वसनीय नहीं मानते, लेकिन इसमें दी गई अंतिम तारीख और दैनिक जागरण अखबार में छपी खबर के बीच सिर्फ एक साल का अंतर है। इधर कार्यपालिका, सरकारी नौकरियों, बड़े प्रशासनिक पदों, न्यायपालिका के प्रमुख पदों पर बैठे लोगों में ज्यादातर कौन है, इसकी सूची आप देख ही सकते हैं। लेकिन आप अब सिर्फ उन नामों को गिन ही सकते हैं, क्योंकि उनमें शामिल होने के लिए आपके एफर्ट्स और अप्रोच ही गलत हो गए।
आपको लगा कि ज़्यादा साल भर तरह तरह के त्यौहार कर्मकांड करके मंदिर बनवा के आप उस सूची में शामिल हो जाएंगे। आपको लगा कि उनका साथ देकर आप सत्ता के करीब बने रहेंगे, जैसे ब्राह्मण राजपूत मुगलों और अंग्रेजों के ज़माने में उनके करीब रहे और सत्ता का सुख भोगते रहे। कुछ लोगों को मिला ज़रूर, लेकिन सिर्फ गुलाम के स्वरूप में। आपने संगठन बनाए, पार्टियां बनाई, लेकिन उद्देश्य सत्ता का नहीं बल्कि सत्ता के खुरचन तक ही सीमित रह पाए। सत्ता के करीब रहकर खुरचन पा रहे शूद्रों ने अपने लिए जरा सा अधिकार की बात क्या की तो उनको भी उनकी औकात तुरंत दिखा दी गई। आपका संगठन कई भागों में बांट दिया गया। आप फिर से मजबूर हो गए, क्योंकि आपके लिए ऐसी व्यवस्था उस पुस्तक में लिखी ही नहीं जो आप अपने लिए अधिकार की बात कर सके। संविधान ने कोशिश की थी, लेकिन आपने अपने लिए उस लिस्ट में शामिल होने के अवसरों को खुद ही लात मार दी है। आप ही आंदोलन कर रहे थे संविधान के खिलाफ, अंबेडकर के खिलाफ, मंडल कमीशन के खिलाफ। ब्राह्मणों की संस्थाओं का लक्ष्य पूरी तरह स्पष्ट है, लेकिन आपका लक्ष्य अभी भी स्पष्ट नहीं है। आप अब भी अपने ही संगठनों में अपने उच्च पद के लिए, संगठन पर अपने वर्चस्व के लिए ही लड़ रहे हैं और अपनी आपसी खींचतान की लड़ाई को लेकर घूम फिरकर उन्हीं अदालतों में पहुंच जाते हैं जहां मनुस्मृति को कोड करते हुए निर्णय करने वाले जज बैठे हैं। वो अदालत जहां मनु की मूर्ति बिना किसी विवाद के दशकों से स्थापित है और जिस अदालत के एक कोने में संविधान निर्माता की तस्वीर लगाने में दशकों संघर्ष करना पड़ता है, और कितने दिन संघर्ष करेंगे? संघर्ष करने वाले भी अब थक चुके हैं और आपके पास तो टाइम ही नहीं है। सुबह से रात तक आपके पास ढेर सारे काम होते हैं। किसी ने सही कहा है कि इंसान के पास अगर अगले दिन यानी कि कल के भोजन की व्यवस्था हो जाए तो परसों के लिए काम करेगा, परसों की व्यवस्था हो जाए तो उसके अगले दिन की रोटी पानी का जुगाड़ करेगा। लेकिन अगर सप्ताह भर की व्यवस्था हो तो हो सकता है कि वो रोटी पानी के अलावा भी कोई और विचार करेगा, या हो सकता है वो अन्य सुविधाओं, अपने परिवार के भविष्य का विचार करेगा। अगर वो भी व्यवस्था हो जाए तो समाज के भविष्य का विचार करे, अपने अधिकारों के लिए संघर्ष करने लगे। लेकिन आपके मामले में ऐसा नहीं है। अगर आपके पास सप्ताह भर की सारी व्यवस्था होने पर आप मस्त जिंदगी गुजारेंगे, घूमेंगे फिरेंगे, ऐश करेंगे, फिल्में, टीवी, मनोरंजन, तमाम सारी चीजें करेंगे, तो अपने या दूसरों के अधिकारों के संघर्ष करने, सत्ता से सवाल करने का वक्त ही कहाँ मिलेगा? आपका बस चले ना तो वकील की तरह अपने आप के अधिकारों के लिए, आपकी ओर से लड़ने के लिए भी आप किराए पर किसी व्यक्ति को रख लेंगे। आपकी इसी सोच का लाभ उठाकर कुछ लोगों ने नेतागिरी की दुकान भी खोल ली। वैसे भी अपने घर भगत सिंह पैदा हो ये कौन चाहता है?
आपको तो अब भी लगता है कि फिर कोई बाबा साहब आ जाए और आपके लिए सत्ता का संघर्ष करे, ताकि आप फिर से सरकारी नौकरी पा जाएं और आपका फिर से वही रूटीन सेट हो जाए। लेकिन इस बार एक बार फिर आगाह कर रहा हूं, फिर अंबेडकर पैदा होंगे, इस धोखे में मत रहना। आहों से पत्थर पिघलेगा, इस धोखे में मत रहना। बिना लड़े इंसाफ मिलेगा, इस धोखे में मत रहना। भारत के जर्रे जर्रे में अपना हिस्सा है, बुला बुला कर कोई देगा, इस धोखे में मत रहना। भाग्य और भगवान तो प्यारे केवल एक छलावा है, ईश्वर ही कल्याण करेगा, इस धोखे में मत रहना। कहा किसी ने तेरे हाथों में धन दौलत की रेखा है, छप्पर फाड़कर धन बरसेगा, इस धोखे में मत रहना। शिक्षित और संगठित होकर खुद पर तुम विश्वास करो, और कोई संघर्ष करेगा, इस धोखे में मत रहना। संविधान की रक्षा करना सबकी जिम्मेदारी है, कोई और बेड़ा पार करेगा, इस धोखे में मत रहना। बिना लड़े इंसाफ मिलेगा, इस धोखे में मत रहना। फिर अंबेडकर पैदा होंगे, इस धोखे में मत रहना। आप तो बस अब मनुस्मृति पढ़ ही लो, समझ लो, क्योंकि जब वक्त था तब आप भारत का संविधान पढ़ ही नहीं पाए, समझ ही नहीं पाए। लेकिन ब्राह्मणों की तारीफ करना चाहता हूं जो दिन रात लगे रहते हैं। संख्या में आपसे बहुत कम होने के बावजूद सभी प्रमुख पदों पर वो काबिज हो पाए, मनुस्मृति को फिर से वो लागू कर पाए। धन्यवाद।